Namaskar Doston, ये वीडियो देख रहे हैं आप। इस वीडियो में आपको एक शख्स नजर आ रहे होंगे जिन्हें लोग फूलों की माला पहना रहे हैं, उनका स्वागत किया जा रहा है। दरअसल स्टेशन पर खड़े लोग इनका इसलिए स्वागत कर रहे हैं क्योंकि उन्हें लगा कि ये ही BJP की तरफ से उतारे हुए प्रत्याशी हैं, पर बाद में पता चला कि जिसे लोगों ने माला पहनाया, जिनका स्वागत किया, दरअसल वो तो कोई और ही है। वो बताते हैं कि मैं सांसद हूं, उम्मीदवार मेरे पीछे आ रहे हैं। आप ज्यादा कंफ्यूज मत होइए, आपको पूरी कहानी विस्तार से बताते हैं। दरअसल हुआ ये कि भारतीय जनता पार्टी ने यूपी के कानपुर लोकसभा सीट से रमेश अवस्थी को टिकट दिया। प्रत्याशी साहब शताब्दी एक्सप्रेस से बिल्कुल जमीनी नेता बनकर कानपुर जा रहे थे। उनके स्वागत में उन्हीं की पार्टी के कार्यकर्ता वहां पर स्टेशन पर फूल माला लेकर स्वागत के लिए बाकायदा खड़े हुए थे। पर उनके साथ दुख की बात यह हो गई कि आज तक उन्होंने अपने उम्मीदवार को देखा ही नहीं था। उन्हें नहीं पता था कि आखिर वो कैसे दिखते हैं, कोई उन्हें पहचान ही नहीं पाया। उन्हीं के साथ उसी गाड़ी में इत्तेफाक की बात है कि एक और शख्स भी सवार थे। उनका पहनावा, उनका लुक, थोड़ा बहुत उनकी शक्ल भी रमेश अवस्थी से ही मिल रही थी। ये शख्स दरअसल राज्यसभा सांसद बाबूराम निषाद थे। आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि जैसे ही बाबूराम गाड़ी से नीचे उतरते हैं तो लोग उन्हें माला पहनाने की कोशिश करने लगते हैं। वो बचकर आगे निकलने की थोड़ी बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन लोग फिर उन्हें माला पहना ही देते हैं। तो ऐसे माला रमेश अवस्थी के बजाय राज्यसभा सांसद बाबूराम निषाद के गले में पहुंच जाती है और उनका स्वागत हो जाता है, लेकिन नारे लगते रहते हैं रमेश अवस्थी जिंदाबाद के। इसके बाद ट्रेन से रमेश अवस्थी उतरे तो सांसद ने कहा कि ये उम्मीदवार हैं, आपने गलत आदमी को माला पहना दी है। फिर कार्यकर्ताओं ने वही फूल माला उनके गले से निकाला और वही जाकर के रमेश अवस्थी को पहना दिया और उनका स्वागत कर दिया। अब इस घटना के दौरान की पूरी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है और लोग BJP से ढेरों सवाल कर रहे हैं कि वाह मोदी जी, ये कैसे प्रत्याशी उतारे हैं आपने, ऐसे प्रत्याशी जिन्हें जनता जानती तक नहीं है, उन्हें पहचानती तक नहीं है। अब दोस्तों हम आपको सोशल मीडिया पर लोग क्या कह रहे हैं ये भी बता देते हैं। इस पर दिलीप सिंह कह रहे हैं कि कानपुर में BJP ने ऐसे प्रत्याशी को टिकट दी है, स्थानीय नेता और कार्यकर्ता पहचान ही नहीं पा रहे हैं। आज शताब्दी ट्रेन के रुकते ही राज्यसभा सांसद बाबूराम निषाद को रमेश अवस्थी समझकर कार्यकर्ता माला पहनाने लगे और स्वागत में जुट गए। ज्ञानेंद्र शुक्ला कह रहे हैं कि BJP प्रत्याशी रमेश अवस्थी शताब्दी एक्सप्रेस से कानपुर आए। वो अभी कोच से बाहर भी नहीं आ सके थे कि उनकी कदकाठी से मिल रहे सांसद बाबूराम निषाद को कार्यकर्ताओं ने अवस्थी जी समझकर लपक लिया, जिंदाबाद के नारे लगाते हुए फूल मालाओं से लाद कर स्वागत कर दिया। सिमर चावला कह रहे हैं कि पैराशूट प्रत्याशी उतारने का नतीजा खुद के कार्यकर्ता ही ना पहचान पाए। स्टेशन पर स्वागत होना था लोकसभा प्रत्याशी रमेश अवस्थी का और फूल माला साथ में आए राज्यसभा सांसद बाबू निषाद को पहना दी गई, वो भी राजेश अवस्थी के नारों के साथ। खैर, कार्यकर्ताओं की भी क्या गलती है, नए प्रत्याशी को पहली बार देखने का सौभाग्य मिल रहा है और दोनों नेताओं की शक्ल भी काफी समान है। आपको बता दें कि कानपुर सीट से जब सिटिंग सांसद सत्येंद्र पचौरी ने इस बार चुनाव लड़ने से मना कर दिया था, तो भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ से रमेश अवस्थी को टिकट दे दिया। पर हैरानी की बात यह है दोस्तों कि जब लोग ही नहीं पहचान रहे हैं, अपने कार्यकर्ता ही नहीं पहचान रहे हैं, तो भला जनता इन्हें कैसे संभालेगी और जनता इनके ऊपर विश्वास कैसे करेगी? आपको क्या लगता है? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।